बिहार में जाति जनगणना के आंकड़े सार्वजनिक होने के बाद उत्तर प्रदेश में भी इसकी मांग बढ़ने लगी है। हमारे साथ Sanjay Nishad हैं, उनसे हम बात करते हैं। आपकी पार्टी घटक दल है एनडीए की, क्या आप डिमांड करते हैं जाति जनगणना की?
मैं पहला नेता हूं जो जाति जनगणना संविधान में लिखे हुए संविधान के मुताबिक जो जनगणना होती रही है, संविधान से ही सुरक्षा मिलती है, न्याय मिलता है, भविष्य बनता है। उसके अनुसार मैं 7 जून 2015 को मांग किया था केंद्र से, और रेल पर बैठा लोगों ने गोली मार दी सपा ने, और उसको भी की। मैं इतने पूछा कि भाई उन्नीस सौ इकसठ में मैं 70 लाख था, हम अनुसूचित जाति में गिनती हुई थी, तो हमारा, हमारा कौन सा कमीशन ने रिपोर्ट लगा दिया कि मेरा नाम पिछड़ी में डाल दिया गया, हमारा जो है हिस्सा खा जा रहा है, हमारी गिनती उन्नीस सौ इकसठ के मुताबिक होनी चाहिए। गिनती दो हजार सोलह अगस्त दो, दो, सोलह दिसंबर, इकतीस दिसंबर 2016 को सपा जाते जाते हमें पिछड़ी से निकाल दिया और नोटिफिकेशन उत्तर प्रदेश में। हम कह रहे हैं कि हम पिछड़ी में गिने जाएंगे कि अनुसूचित में गिने जाएंगे, जनजाति में गिने जाएंगे, सामान्य में गिने जाएंगे, क्योंकि संविधान में कैटेगरी है, सामान्य है, पिछड़ी है, अनुसूचित है, अनुसूचित जनजाति, अभिमुक्ति जनजाति है। एक सौ तिरानवे जातियों को criminal tribes act inquiry committee की रिपोर्ट के अनुसार कि अंग्रेजों ने कानून बनाकर उजाड़ा था देश को आजाद कराने वाले, ये लोग पाइपलाइन रोड पर है, पॉलीथीन में ही कहाँ गिने जाएंगे। तो हम विसंगति दूर हो तब गिनती होनी चाहिए। 1931 में जाति जनगणना हुई थी, उससे पहले विलियम कुक का एक रिपोर्ट है कि, कि, कि कौन सी जाति, कौन लेदरमैन है, कौन वाशरमैन है और कौन फिशरमैन है, उसके आधार पर संविधान बना था। तो अब देखो बिहार में गिनती हो गई तो कुर्मी इकट्ठा गिन दिया और मिल्कमैन इकट्ठा गिन दिया और फिशरमैन को टुकड़े टुकड़े में बांट दिया कि इतना परसेंट नुनिया है, इतना परसेंट मल्ला है, इतना परसेंट केवट है, इतना परसेंट बिंद है। ये बताओ केवट मल्ला बिंद कश्यप कहार धीवर को एक एक परसेंट दिखाओगे, अब मिल्कमैन को इकट्ठा दिखाओगे वास और जो कुर्मी के इकट्ठा दिखाओगे, बाकी जातियों के साथ धोखेबाजी है। जाति जनगणना होना चाहिए, लेकिन विसंगति दूर हो तब, और ये टुकड़े टुकड़े में बांटने वाला नहीं। संविधान में टुकड़े को इकट्ठा किया गया, लेदरमैन को, वाशरमैन को, फिशरमैन को, क्राफ्ट्समैन को, उसके अनुसार संविधान में व्यवस्था है। तो ये लोग संविधान, ये संविधान वाला चाहिए, अब बेईमान वाला नहीं चाहिए। ये लोग बेईमान लोग हैं, आरक्षण के मुद्दे पर फाइल गायब कराते हैं, आरक्षण के मुद्दे पर जो है जब दिल्ली में आवाज उठती है तो वहां भाग जाते हैं। यह सही तब होंगे जब महिलाओं के तरह महिलाओं ने एहसास कराया। भाई मैं कह रहा हूं कि आज बंगाल बिहार का पार्ट है, बंगाल का पार्ट बिहार है, देश आजाद हुआ तो ये बंगाल बना, बंगाल से बिहार अलग हुआ। बिहार के संविधान के पन्ने में अनुसूचित जात की जो राज्य है, केवट मल्लाह बिंद अनुसूचित में है, तो बिहार में वो पन्ना कहाँ गायब हो गया? तो इसका मतलब ये निषादों को गायब करने वाली कांग्रेस है, निषाद को गायब करने वाले आरजेडी आरएलडी है, क्योंकि यही लोग तो सत्ता में हैं। तो अगर बिहार में एक पार्टी खड़ी हो गई आरक्षण के नाम पर कि हम अनुसूचित जात में पहले थे, संविधान में गिने गए थे, इसमें हमने एक पार्टी बनाई और यहाँ आरक्षण। अब इन्हें लगता है कि सामाजिक न्याय मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार 27% पर कब्जा मिल्कमैन का है, 23% पर कब्जा लेदरमैन का है। तो ये लोग अब कहते हैं कि अभी निषाद आ रहे हैं, पहले इनकी आवाज तो हम लोग रोड पर दबा देते थे, सामाजिक संगठन बनाते थे तो हम लोग इनको खरीद लेते थे, लेकिन अब ये राजनीतिक दल बना लिए हैं, सत्ता में आ रहे हैं, आवाज उठा रहे हैं, संवैधानिक रूप से अब वकालत कर रहे हैं, मोदी जी अमित शाह तक पहुंच रहे हैं। अब इनको कैसे रोको, मनोबल तोड़ो। अब हमारा आदमी टिकट मांगने जाएगा बिहार में तो कहेंगे तुम तो दुनिया 1% हो, कैसे मिलेगा, धीमर इतना हो, अब वो अपना दिखाएंगे इतना। तो हम चाहते हैं कि लेदरमैन, वाशरमैन, फिशरमैन के तरफ जो है क्राफ्टमैन, इनकी गिनती संविधान के मुताबिक होनी चाहिए।
आप विसंगति की बात कर रहे हैं, लेकिन मायावती ने आज एक ट्वीट किया और कहा कि सरकार को अब देर न करते हुए जल्दी से जाति जनगणना के सर्वे शुरू करा देने चाहिए।
तो बहन जी ने एक प्रस्ताव भेजा था दिल्ली में कि जब वो सत्ता में नहीं थी 2007 से पहले कि इनको अनुसूचित जात की सूची में सूचीबद्ध कर दी जाए और ये उस लायक हैं और ये संविधान में सूचीबद्ध हैं। और जब सत्ता में आई, मुलायम ने जो किया था उसे कैंसिल कर दिया और वो वापस करा लिया। जब वो एक बार हमारे प्रस्ताव भेजती हैं कि संविधान में ये अनुसूचित जात के अंतर आते हैं, केंद्र सरकार का मामला ही करे, तो ये इस जातियों का प्रस्ताव वापस करने का मतलब हुआ कि मेरे समाज ने कहा बहन जी को वापस करो, गद्दी पर मत भेजो, ये झूठ बोलती हैं। इनके सहयोग से जब केंद्र का सरकार चल रहा है, तो जब केंद्र की सरकार चल रहा है तो हमें खत्म करने के लिए बिना शर्त सपा बसपा समर्थन केंद्र को दे रही है। निषाद हमारी आरक्षण की फाइल केंद्र में गायब हो गई, मैंने उनके खिलाफ मुकुल वासनिक, शैलजा खिलाफ, तो ये जो गायब करने वाले हैं, हम बताया ना कि बहन जी को चाहिए ये भी बोलना कि ये एक ये पॉलीथीन पाइपलाइन जो क्रिमिनल कास्ट इंक्वायरी कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर जो अंग्रेजों ने क्रिमिनल कास्ट कोशिश करके उजाड़ा था, ये कहाँ गिने जाएंगे? अनुसूचित में गिने जाएंगे, जनजाति में गिने जाएंगे, पिछड़ी में गिने जाएंगे। आज माननीय सपा से पूछना चाहिए कि आप जाते जाते 31 दिसंबर 2016 को निषादों को 18% आबादी है, इनको आप पिछड़ी से निकाल दिए थे, ये कहाँ गिने जाएंगे? इनका साथ तो देंगे कि नहीं देंगे? ऐसा नहीं है, विसंगति दूर हो, गिनती होनी चाहिए। ये सब नेता नहीं, ये सब छलिया लोग हैं, ये सब धोखेबाज लोग हैं।
अच्छा, अखिलेश का कहना है, अखिलेश यादव का कहना है कि मतभेद अब दूर हो जाने चाहिए क्योंकि राजनीतिक भविष्य अब पीडीए तय करेगा।
इनको पीडीए को पीडीए के नाम पर सत्ता में जाएंगे कि पिछड़ा है, दलित है, अल्पसंख्यक है, लेकिन जब सत्ता में जाएंगे तो ईवीएम मशीन में E for employee, V for villa, M for money, तो नौकरी उनके घर जाएगा, ठेकेदार उनके घर पैदा होंगे, पैसा उनके घर जाएगा, महल उनके लोगों को बनेगा, बाकी लोग रोड पर घूमेंगे। ये सामाजिक न्याय समिति का रिपोर्ट उनके पीछे पीछे जहर के रूप में घूम रहा है कि मिल्क मैन के पॉलिटिकल गॉडफादर आप मिल्क मैन मुलायम सिंह हो गए, तो खाली पिछड़े के नाम पर खाली पॉलिटिकल गॉडफादर हुए उन्हीं का भविष्य बनेगा। पॉलिटिकल गॉडफादर आप लेदरमैन हुए कांशी राम साहब, तो तेईस परसेंट आरक्षण पर खाली नौकरी और पैसा ठेकेदारी उन्हीं के घर में जाएगा, बाकी जातियां खाली भजन गाएंगी। ऐसा अब नहीं होगा। अब वो सही दिशा में कहते हैं collection, collection the information, the development of the knowledge और the development of the knowledge the decide the wrong and right. जनता को कोई सूचना नहीं थी तब मूर्ख बना लिया, अभी मूर्ख बनने वाली नहीं है। सब सूचना इस जनता को पता है, कौन पार्टी, कौन नेता, कौन दल कितना है। हमारे समाज को कुर्ता पहनाते थे, एक ठो टिकट देते थे, दो ठो, और उसको ले जाकर इनके नाम पर वोट लेते थे और पिछली सीट पर बैठा देते थे, कभी आवाज नहीं निकलने देते। कभी किसी निषाद नेता का मुलायम सिंह के बगल में कभी वार्ता करते फोटो भी नहीं दिखाए कि बोलने की बेचारा वो आरक्षण के नाम पर एक पन्ना दे दे। आज के दिन में कभी कोई मंत्री, कांग्रेस भी नहीं सकती, बहन जी भी नहीं कह सकती है कि किसी निषाद के बेटे को खड़ा होकर उसकी बिरादरी के हाल चाल पूछा हो। आज देखो मोदी जी हैं, अमित शाह जी, नड्डा साहब हैं, जिस तरीके से काम किए। हम तो आज कहते हैं ना अपने लोगों को, देखो महिलाओं ने एहसास कराया, सपा को हराया, बसपा को हराया, कांग्रेस को हराया और भाजपा को जीता कर दिखाया, अलग से अठारह सोलह परसेंट दस्तखत कर दिए, वोट दे दिए। उसी तरीके से तुम भी एहसास कराओ, कांग्रेस को हराओ, पता चला कि कांग्रेस का बटन कांग्रेस को छूने से महापाप है, नहीं देंगे। बसपा को हराओ, सपा को हराओ और भाजपा को भी एहसास कराओ कि अगर ये हमें इनको हरा सकते हैं तो भविष्य में अगर इनका हिस्सा नहीं देंगे तो हमारे साथ भी धोखा हो सकता है।
साफ है कि ये Sanjay Nishad हैं, निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उत्तर प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री भी हैं। इनका साफ कहना है कि वह जाति जनगणना का समर्थन करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इसमें जो विसंगति है उसको दूर होना चाहिए और उन्होंने विपक्ष पर भी हमला बोला है। कैमरामैन शैलेश पाठक के साथ अवनीश कुमार, भारत एक्सप्रेस, लखनऊ।